दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CBSingh और एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने सही सटीक साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन लेकर मैं Dairy farming से रिलेटेड। दोस्तों जब भी मैं किसानों से बात करता हूं या उनकी मीटिंग्स लेता हूं तो अक्सर मुझसे बहुत सारे किसान भाई मुझसे पूछते हैं कि सर Dairy farming में आ, क्यों करें, एक्चुअली हम लोग उतना फ़ायदा नहीं है या बहुत ज़्यादा मेहनत है, उतने रिवार्ड्स नहीं हैं, आ, या दूध के रेट कम हैं या बहुत सारे और जो परेशानियां हैं जो Dairy farming में, वो हमेशा हम लोग डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों एक्चुअली बात बिल्कुल सही है कि बहुत मेहनत है, क्यों हम पशु को पशुपालन करें, क्यों वहाँ पे आ, हम आ, उसका गोबर साफ़ करें, उसकी साफ़ सफाई करें, बीमार हो जाए तो ट्रीटमेंट करवाएं और उसके बाद उसको उसकी खिलाई पिलाई का ध्यान रखना, मैनेजमेंट, और उतना ग्लैमरस भी नहीं ही लगता। कई बार हमें लगता है कि यार एनिमल्स के साथ हम साफ़ सफाई कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा दिन रात मेहनत कर रहे हैं। तो ये बिल्कुल हकीकत है कि मेहनत बहुत ज़्यादा है। और मुझसे कई बार ये क्वेश्चन फिर वो पूछते हैं कि सर फिर हम क्यों करें, तो मैं अक्सर उनसे बोलता हूँ अगर आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन है इससे बेहतर तो मैं आपको बोलता हूँ मत करो। अगर आपके पास बहुत अच्छा कोई ऑप्शन है और आपको लगता है कि मैं उसमें ज़्यादा अच्छे से उस बिज़नेस को कर सकता हूँ, उस काम को कर सकता हूँ अपनी खेती किसानी के साथ साथ, तो मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा, आपको बोलूँगा यस आप जाइए और वो उस बिज़नेस को करिए जिसमें आपको ज़्यादा रिवार्ड मिलेंगे, ज़्यादा ग्लैमरस है, कम मेहनत है, ऐसा बिज़नेस आप ढूंढ लीजिए और करिए। लेकिन एक हकीकत है, अगर आप किसान हैं और आपके पास थोड़ी सी ज़मीन है, वहाँ पे आप खेती करते हैं और खेती के साथ साथ आपको लगता है कि आपके बच्चे पढ़ लिख कर बड़े हो रहे हैं और उनके पास कुछ करने को नहीं है, जॉब नहीं है, या ऐसा लगता है कि मुझे इसी फील्ड में आगे बढ़ना है, तो डेफिनेटली आपके लिए Dairy farming से अच्छा कोई बिजनेस नहीं है आज की डेट में। क्योंकि आप देखिए, जाइए आप एक बार ढूंढ के देखिए शहर में अपने लिए काम, तो आपको पता चलेगा कि शायद हमारे गांव बहुत बेहतर हैं, हम खेती के साथ साथ इसको काम को आसानी से कर सकते हैं। उसके दो तीन कारण हैं मैं क्यों, अगर आपके पास खेती है तो क्यों बोलता हूँ कि साथ साथ में आप डेयरी का धंधा अवश्य करिए, ज़रूर करिए। आपके पास दो तीन एडवांटेज हैं जो जो शहर के लोगों के पास अगर इस बिज़नेस को करते हैं तो नहीं है शायद। आ, सबसे पहली बात तो आपके पास ऑलरेडी ज़मीन है जिसके जो भी आप फसल लेते हैं और उसमें जो भी भूसा है या बाई प्रोडक्ट्स हैं या फसल हरा चारा है, तो आपको ऑलरेडी वहाँ पे गांव में अपनी ज़मीनों से उपलब्ध हो जाता है। दूसरी बात, अगर आपके पास काम नहीं है, आप काम कर रहे हैं, कई बार ऐसा होता है कि हम दूसरे काम जो हमारे पास नहीं है उनको करने की सोचते हैं और हमारा जो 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 मेहनत है उसको हम अंदर ही बस बैठे बैठे टाइम को पास कर देते हैं और मेहनत नहीं कर पाते। तो अगर आपको लगता है कि नहीं यार, मैं अपने पोटेंशियल को, अपनी फिज़िकल स्ट्रेंथ को उपयोग कर सकता हूँ, आप स्वयं उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो आपके लिए घर पर ही आप देखते हैं कि जहाँ पे खेत है, खलियान है, वहाँ पे आप इस पशुपालन को प्रारंभ कर सकते हैं। आपकी जो कॉस्ट होगी, जो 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 एक लागत जो होगी, वो केवल आप पशु को खरीद कर लाना है और आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है मार्केटिंग का। जो आपका जो प्रोडक्ट होगा, जो मिल्क है, आप पहले दिन से आप उसको बाज़ार में जाकर या अपने गांव में ही या आपका कस्बा है वहाँ पे जाकर आप उसको उसको सेल कर सकते हैं, बेच सकते हैं, आपको उसकी कीमत मिल जाती है। तो कई बार ऐसा होता है, हम अगर कोई बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, मैं कोई फैक्ट्री स्टार्ट करें या आप कुछ कोई दुकान की शुरुआत करते हैं, तो पहले आपको दुकान किराए से लेनी पड़ेगी, फिर आपको उसका माल ख़रीदना पड़ेगा, उसके बाद आपको मार्केटिंग के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ेंगे आपको, क्योंकि हो सकता है आपकी दुकान पर ग्राहक ना आए। लेकिन दूध एक ऐसी चीज़ है जो आप पहले दिन से ही आप सेल आउट कर सकते हैं, आप इसको बेच सकते हैं। साथ में आपका एक्सपीरियंस तीसरे नंबर की इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि आप किसानी से जुड़े हुए हैं, आपके दादा परदादा कभी ना कभी पशुपालन करते थे, तो आपको उसका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अनुभव ज़रूर होगा, तो उसका भी आपको लाभ मिलेगा। साथ में एक और सबसे बड़ी बात यह है, आज के टाइम में पशुपालन से संबंधित जितनी भी जानकारियां हैं वो सारी इंटरनेट पर मौजूद हैं, सारी की सारी आपको यूट्यूब पर या गूगल पर आपको आसानी से मिल जाती हैं, तो आप वहां से ट्रेनिंग ले सकते हैं या आसपास के किसानों से जो सक्सेसफुली काम कर रहे हैं वहां से इसको सीख कर आराम से कर सकते हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं, ये जो ज़िंदगी है हमारी, एक जन्म हमें मिला है, अगले जन्म में न जाने हम क्या होंगे हमें नहीं पता। तो ये एक एक दिन जो निकल रहा है ये ज़िंदगी में दोबारा नहीं आएगा, तो इसका भरपूर उपयोग करें, घर पर खाली नहीं बैठें। कई लोगों को मैंने देखा है कि जवानी में वो, वो अपनी जॉब ढूंढना स्टार्ट करते हैं और वो पाँच साल सात साल तक उसी में लगे रहते हैं और बाद में फ्रस्ट्रेट होकर कोई काम के शायद वो नहीं रह जाते या अपने पोटेंशियल को उपयोग नहीं कर पाते। तो आपको अगर लगता है कि मुझे मुझे अगर कोई बात नहीं, अगर कहीं जॉब नहीं है या नहीं मिल रही है, तो मैं लेकिन अपना मालिक खुद बनूंगा, और आप इस काम को भी साथ-साथ में शुरुआत करके अपने घर वालों को, अपने परिवार को आर्थिक रूप से समृद्ध बना पाएंगे। और, और अच्छा मैं देख रहा हूँ इस काम को आपको स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा ऐसा भी नहीं है कि आपको इसमें दस गाय या बीस या पचास से स्टार्ट करना है। आप दो गाय से, एक गाय से इसको स्टार्ट करिए, एक्सपीरियंस लीजिए और धीरे-धीरे इसको प्रारंभ करिए। तो इसमें लागत का भी कोई फिक्स नहीं है कि आपको इतने ये मशीनें इतने की लगानी पड़ेंगी या लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट होगा, बहुत ज़्यादा खर्चा होगा। तो आप शुरुआत इसको छोटे से करिए और धीरे धीरे आप बढ़ाइए। और कौन कहता है कि Dairy farming एक बहुत बड़ा रूप नहीं ले सकता। आप इंडिया में देखिए तो सही, बहुत सारे farmers हैं जिन्होंने बहुत बड़े लेवल पे इस बिज़नेस को आगे बढ़ाया है और वहाँ से उन्होंने स्टार्ट करके वो बहुत बड़े लेवल पे वो चले गए हैं प्रोसेसिंग में या फीड, जो फीड मैन्युफैक्चरिंग में या मिनरल मिक्सचर मैन्युफैक्चरिंग में। और वो देखते हैं कि डेयरी से रिलेटेड कौन कौन से बिज़नेस हैं, उनमें भी वो हाथ आजमा रहे हैं। आज किसान किसी से कम नहीं है, उसके पास सारी इन्फॉर्मेशन है, सारे रिसोर्सेज हैं, बस आपके पास एक चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है इच्छा शक्ति की, लगन की और डटे रहने की, हार नहीं मानने का। आपको लगता है कि पहली बार में शायद मुझे उतना प्रॉफिट नहीं हुआ, दूसरी बार प्रयास करिए, आपको और ज़्यादा फ़ायदा होगा। अपने नॉलेज को बढ़ाते रहिए और आप देखेंगे कि आप ये काम कर जाएंगे, बहुत अच्छे से कर जाएंगे, रास्ते खुलते चले जाएंगे। दोस्तों, मैं हमेशा आप लोगों से बात करता हूं और Dairy farming से जो भी जो भी इंफॉर्मेशन मुझे लगती है कि आप लोगों से शेयर करनी चाहिए, आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी, मैं इस चैनल के माध्यम से शेयर ज़रूर करता हूं। तो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, किसान भाइयों से शेयर करें, क्योंकि मैं आ, कुछ ना कुछ नया लेकर आता हूं और अभी मैं ये कोशिश भी कर रहा हूं कि किस तरीके से इस कंटेंट को इस चैनल पे जो मौजूद होता है इसको और ज़्यादा आप लोगों से इंटरेक्टिव बनाया जाए, आप लोगों से एक दोस्त की तरह मैं बात करूं ताकि हम बात कर सकें आपस में, आप लोग कमेंट्स के माध्यम से मुझे सुझाव दे पाएँ और मैं उनके सॉल्यूशन आपको दे पाऊँ। तभी हमारा जो डेयरी का जो बिज़नेस है वो ऊपर जाएगा, प्रॉफिटेबल बनेगा, खर्चे कम होंगे और हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा। दोस्तों, यूं ही साथ बनाए बनाए रखिए, आप यूं ही प्यार बनाए रखिए, सहयोग करते रहिए। जय हिंद दोस्तों।